सबसे पहली बात, टेक फिफ्टीन तो फॉर्टीफाइब मिनट्स वाक एवरी दे and when you walk, smile, रोज पंधरा से पैतालिस मिनट्स वाक करें और जब आप वाक करें, तो आपके चहरे पे खुशी हो, आपके मन में खुशी हो, दूसरी बात, sit in silence for at least 15 minutes each day, रोज कम से कम पंधरा मिनट्स में खुद के साथ बैठें, तीसरी बात, when you wake up in the morning, pray to ask God's guidance for your purpose today, जब सुभए उठें, परमात्मा से प्रे करें, प्रार्थना करें, कि वो आपके दिन को खुशूरत और सुन्दर बनाए और उसे सही मकसद दें, चौथी बात, eat more foods that grow on trees and plants, and eat less food that is manufactured in plants, वो food जदा खाएं, जो पेडों पे उखता है, जो food factory में बनता है, वो सरफ product हैं, आहार नहीं है, जितना live और green food खाएंगे, उतनी life energy आप में बनी रहेगी, पांचवी बात, drink green tea and plenty of water, instead of regular tea or coffee, चाय कॉफी की जगे, आप दूद पिएंगे या green tea पिएंगे, और blueberries खाएंगे, broccoli खाएंगे, almonds खाएंगे, ऐसी चीज़े खाएंगे, ऐसी चीज़े पिएंगे, जो आपकी health को बहतर बनाएं, जितनी अच्छी आपकी health होगी, उतनी अच्छी आपकी दुनिया होगी, चटी बात, try to make at least three people smile each day, हर दिन कम से कम तीन लोगों को आप हसाएं, उनके चहरे पर मुस्कुराहट लाएं, जब कोई आपकी वजह से खुश होता है, तो आपको आपकी जिन्दगी भी खुबसूरत लगने लगती है, आपको आपकी जिन्दगी से भी प्यार हो जाएगा, साथ भी बात, don't waste your time and energy on gossip, on negative thoughts or things you cannot control, instead invest your energy in the positive present moment, अपना समय और शक्ती, negative बातों पे waste ना करें, बुराई करने में waste ना करें, ये मत सोचो कि क्या बुरा है, क्या गलत है, बलकि अपना समय और शक्ती positive बातों में लगा है, ये सोचे कि जिन्दगी कितनी खुबसूरत है, कि आपको जिन्दगी में क्या मिला है, आठवी बात, eat breakfast like a king, lunch like a prince, and dinner like a kid, अपना सुभह का नाष्टा एक राजा की तरह करें, मतलब अच्छे से करें, और अपने दिन का भोजन एक प्रिंस की तरह करें, मतलब कम खाएं, और रात का खाना बिलकुल छोटे बच्चे की तरह करें, मतलब बिलकुल ही कम खाएं, नवी बात, life isn't fair, अपनी एक परमानेंट सोच बना ले, जिन्दगी में सब कुछ हमेशा अच्छा ही हासल नहीं होता, पर फिर भी, जिन्दगी बहुत अच्छी है, दसवी बात, life is too short to waste time hating anyone, forgive them for everything, जिन्दगी बहुत छोटी है, इसी लिए इसे लोगों से नफरत करने में नहीं, लोगों को शमा करने में और प्यार करने में गुजारें, ग्यारवी बात, be easy, don't take yourself, so seriously, सरल बन कर जीओ, खुद को ज़्यादा seriously मत लो, जिन्दगी का आनन लेना सिखो, हर बात को दिल से लगा के मत बैठो, show must go on, बारवी बात, help the needy, be generous, be a giver, not a taker, जिन्हें आपकी जरुत हो, उनकी मदद करें, kind person बने, दयालू इंसान बने, तेरवी बात, remember that, you are too blessed, not to be stressed, हमेशा याद रखें, कि आप पे परमात्मा की बहुत किरपा है, वो हमेशा आपके साथ है, उनकी blessings आपके साथ है, इसलिए कभी भी किसी बात के लिए भी, जिन्देगी में stress ना लें, चौधवी बात, each night before you go to bed, pray to God and be thankful, रात को सोने से पहले, परमात्मा से प्रार्थना करें, और उन्हें धन्यवाद दें, इसे एक फूपसूरत दिन के लिए, जो उन्होंने आपकी जिन्दगी में दिया है, और पंधरवी बात, be always grateful and thankful, जिन्दगी को धन्यवाद के भाव से भर दें, कंप्लेन करना छोड़ दें, क्या कमी है, ये मत सोचे, क्या मिला है, हमेशा ये सोचे, यदि ये 15 बाते, आप अपनी जिन्दगी में अपना लेंगे, और इन बातों को अगर अपनी जिन्दगी का हिस्सा बना लेंगे, तो आपकी जिन्दगी आपको बहुत खुबसूरत लगने लगेगी, आपको आपकी जिन्दगी से प्यार हो जाएगा,